सभी को गुड इवनिंग, सभी को thank you. जो भी नए कैंडिडेट हैं या जो पुराने कैंडिडेट हैं, चैनल को लाइक नहीं किए, सब्सक्राइब नहीं किए, बेल आइकन प्रेस नहीं किए हैं, वो ये सब कर लें और इस वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर लें, क्योंकि आज बहुत सारे क्वेश्चंस कराने वाले हैं और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराने वाले हैं। और क्वेश्चन की प्रैक्टिस बार-बार करिए, ये बात मैं हर अपने वीडियो में रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि जितना ज़्यादा रिवीजन कर लोगे नीट में आपकी एक अच्छी खासी रैंक ऑब्टेन हो जाएगी और जितनी अच्छी रैंक होगी आपको कॉलेज भी उतना अच्छा मिलेगा। सब कुछ आप पर डिपेंड है कि कितना आप रिवीजन करते हैं। एनसीईआरटी बुक को बार-बार पढ़िए, ये मैं बार-बार बात कर रहा हूँ कि जितना एनसीईआरटी आप पढ़ लोगे बायो में 90%, 95% क्वेश्चंस बायो के पूछे जाते हैं एनसीईआरटी से। तो 11th और 12th दोनों एनसीईआरटी आपको बहुत अच्छी तैयार करनी है। तो चलिए आज शुरू किया जाए। आज का पहला क्वेश्चन आपका ये रहा। पहला क्वेश्चन जो सबसे पहले जवाब देता है Asif Akash, good morning. Good evening है, मॉर्निंग नहीं है आसिफ। और जवाब सभी का आ चुका है और जवाब फोर्थ ऑप्शन सही है। सबसे पहले नीता चोपड़ा ने आंसर दिया है। ये क्वेश्चन 2017 में आ भी चुका है नीट के अंदर, तो क्वेश्चन नंबर 1 का फोर्थ आंसर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Very good, good afternoon Snehal. दूसरा क्वेश्चन है, study the four statement given below and select the two correct ones out of them. पहला है, definition of biological species was given by Ernest Mayr. दूसरा ऑप्शन है, photoperiod does not affect reproduction in plants. Third option है, binomial nomenclature system was given by R H Whittaker. Next है, in unicellular organism reproduction is synonymous with growth. देखते हैं किसका जवाब आता है सही।
क्वेश्चन बहुत अच्छा है, पूरी ताकत तुमको झोंकनी पड़ेगी। और सबसे पहले और एक काम जरूर कर दीजिए, वीडियो को अपने अपने ग्रुप में निश्चित रूप से शेयर कर दीजिए, ज़रूर शेयर कर दीजिए। कई लोगों के जवाब गलत भी हैं, कुछ के सही भी हैं, और सही जवाब देने वालों में सबसे पहले हैं प्रजापति, सेकंड नंबर पर स्नेहल। इन लोगों ने जवाब सही दिया है, तो क्वेश्चन नंबर दो का थर्ड आंसर सही है। जिन लोगों ने आप फर्स्ट ऑप्शन दिया है उनका गलत है, उनका गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थर्ड आ चुका है। Which of the following is not a correct statement. Question ये पूछा गया है कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। देखते हैं किसका जवाब सही आता है। Question number third, very good, सोच समझ करके आंसर दीजिए। बिल्कुल सही आंसर है, सभी के आंसर सही हैं। और सबसे पहले वही प्रजापति ने आंसर सही दिया है, सेकंड नंबर पर इजाज ने सही आंसर दिया है। इन लोगों के जवाब सही आए हैं, तो क्वेश्चन नंबर तीन का फर्स्ट आंसर सही है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर चार, the common characteristic between tomato and potato will be maximum at the level of their family, order, division, genus. देखते हैं किसका जवाब आता है सही।
कुछ लोगों के जवाब गलत हैं, कुछ लोगों के जवाब गलत हैं और कुछ के जवाब सही भी आए हैं। नविता कल कहाँ थी भाई? नविता कल गोल मार दिया। तो क्वेश्चन नंबर चार मैंने पूछा है कॉमन करेक्टर क्या है टोमेटो और पोटैटो में। कॉमन करेक्टर यही है, दोनों की फैमिली एक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट ऑप्शन सही है। अच्छा आई थी, वेरी गुड, हमने ध्यान नहीं दिया। तो क्वेश्चन नंबर चार का फर्स्ट आंसर सही है, दोनों की फैमिली सेम है, दोनों की फैमिली सेम, सेम है, वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं किसका सही आता है। क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आईसीबीएन स्टैंड फॉर, पहला ऑप्शन है international code for botanical nomenclature, दूसरा है international congress of biological names, और क्वेश्चन नंबर पाँच कुछ लोगों का आंसर गलत आया है और उन्होंने अपने आंसर को कैंसिल भी कर दिया है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच, पाँच का फर्स्ट आंसर सही है, international code of botanical nomenclature. तो पांच क्वेश्चन का पहला ऑप्शन सही है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Which of the following are found in extreme saline condition. पहला ऑप्शन है यूबैक्टीरिया, दूसरा साइनोबैक्टीरिया, तीसरा माइकोबैक्टीरिया और next archaebacteria. Question number six, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सबसे पहला जवाब दिया है नविता ने दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स नविता ने दिया है। हालांकि आंसर सभी ने दिया है, सही आंसर दिया है, लेकिन नविता ने सबसे पहले आंसर दिया है फोर्थ। सिक्स का फोर्थ आंसर हंड्रेड परसेंट सही है। Very good. अब कुछ क्वेश्चन हम ओरल करने जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन ओरल करने जा रहे हैं। बताइए एल्जिन ऑब्टेन फ्रॉम, एल्जिन किससे प्राप्त की जाती है? Green algae, red algae, brown algae. Algin आप, algin obtain from. Very good. सबसे पहला जवाब स्नेहल का आया है। एल्जिन को नविता गलत है, नविता गलत है, इजाज गलत है, गोविंद गलत है, नीता चोपड़ा सही है, प्रजापति गलत, योगिता दुबे गलत, आसिफ सही है। एल्जिन किससे प्राप्त की जाती है? ब्राउन एल्गी से प्राप्त की जाती है। एल्जिन ब्राउन एल्गी से प्राप्त की जाती है। ये क्वेश्चन कई बार करा चुके हैं, फिर भी देखिए, फिर भी देखिए क्वेश्चन गलत हो गया। होता क्या है, क्वेश्चन आसान देख करके हम अपने ब्रेन के संतुलन को खो बैठते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन चाहे आसान हो या हार्ड हो, ब्रेन पर अपने कंट्रोल रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन यह है, number of flagella in Euglena. Euglena में नंबर ऑफ फ्लैजिला कितने होते हैं? Number of flagella in Euglena, Euglena में नंबर ऑफ फ्लैजिला कितने होते हैं? वेरी गुड। सबसे पहले जवाब स्नेहल ने दिया है, बाद में अवधेश ने दिया है। दो फ्लैजिला होते हैं, बिल्कुल सही बात है, सभी का आंसर सही है। एक बहुत छोटा होता है, एक बहुत बड़ा होता है। अगला क्वेश्चन नीट का ही हम पूछने जा रहे हैं, पूछा जा चुका है। Number of nucleus in paramecium, paramecium में नंबर ऑफ न्यूक्लियस कितने होते हैं? Number of nucleus in paramecium, Paramecium में नंबर ऑफ न्यूक्लियस कितने होते हैं?
सही बात, सभी का सही जवाब है। सबसे पहले नीता चोपड़ा ने आंसर दिया है। और एक बात जो अब क्वेश्चन आया था वो मैं अब बताने जा रहा हूँ। बिल्कुल सही जवाब है नीता चोपड़ा। एक माइक्रोन्यूक्लियस होता है और दूसरा मैक्रोन्यूक्लियस होता है। Micronucleus participate in the sexual reproduction but macronucleus control on the activity of body. तो यही क्वेश्चन आया था कि मैक्रोन्यूक्लियस का वर्क क्या होता है। तो पैरामीशियम में मैक्रोन्यूक्लियस बॉडी की एक्टिविटी पर कंट्रोल करता है और माइक्रोन्यूक्लियस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करता है। तो पैरामीशियम में दो न्यूक्लियस होते हैं, एक माइक्रो और दूसरा macro. Very good Neeta Chopra. Question number seven की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन अपनी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा क्योंकि इंतजार का फल मीठा होता है। देखिए आ चुका, हम तुमसे कह रहे थे आएगा। क्वेश्चन ये है सात, viroids differ from viruses in having DNA molecule without protein coat. दूसरा ऑप्शन है RNA molecule with protein coat. Third option है RNA molecule without protein coat. Next है DNA molecule with protein coat. Question number seven का देखते हैं सबसे पहले जवाब किसने दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवन सबसे पहले जवाब आया है इजाज का। वेरी गुड इजाज। सबसे पहले कासमा माधवी, दो क्लासों से बेटा एब्सेंट चल रही थी, कहाँ थी? तो सबसे पहले इजाज ने आंसर दिया है। वेरी गुड इजाज। और क्वेश्चन नंबर सेवन का थर्ड ऑप्शन सही है। Very good. Question number आठ की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। थोड़ा सा इंतजार, स्क्रीन पर आपके आंसर क्वेश्चन आ जाएगा। Question number eight, question number eight आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Which among the following are the smallest living cell known without a definite cell wall? जवाब तो बहुत सारे लोगों ने दिया है, लेकिन सबसे पहले जवाब किसका आया है? सेकंड नंबर पर इजाज का आया है।
तो जवाब तो सभी का आया है, लेकिन स्नेहल ने सबसे पहले जवाब दिया है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Which of the following component provides a sticky character to the bacterial cell? पहला ऑप्शन है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, दूसरा ऑप्शन है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तीसरा ऑप्शन है ग्लाइकोकैलिक्स, नेक्स्ट है सेल वॉल। देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का किसका सही आंसर है। स्नेहल पांडे ने सबसे पहले आंसर दिया है। कासमा मांडवी, तुम्हारा आंसर गलत आ चुका है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का थर्ड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन का थर्ड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। DNA replication in bacteria occurs within nucleolus prior to fusion, fission, just before transcription, during S phase. ये क्वेश्चन नीट पे पूछा गया था 2017 में। 2017 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दस का कई लोगों ने आंसर गलत भी दिया है, जैसे नविता का आंसर गलत है, इजाज का आंसर गलत है, हसन का आंसर गलत है और अवधेश ने सबसे पहले सही जवाब दिया है। तो इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर दस का सेकंड ऑप्शन सही है। यह क्वेश्चन पूछा गया था 2017 नीट में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर दस का सेकंड आंसर सही है। जिन लोगों ने थर्ड लगाया है या फोर्थ लगाया है उनके आंसर गलत है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। An example of colonial algae. Colonial algae का एग्जाम्पल पूछा गया है। वेरी गुड, सबसे पहला जवाब इजाज का आया है, सेकंड नंबर पर अवधेश का आया है और जवाब सबके सही है। इजाज वेरी गुड। और सबसे पहले आंसर देने के लिए आपको thank you. तो फर्स्ट ऑप्शन सही है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ हम बढ़ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सेलेक्ट द मिसमैच। हमें मिसमैच को सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन दिया गया साइकस डायोसियस, दूसरा साल्विनिया हेट्रोस्पोरस, एक्यूसिटम होमोस्पोरस और पाइनस डायोसियस। हमको देखना है क्वेश्चन नंबर 12 का कौन सा आंसर सही है। मिसमैच हमको देखना है और कई लोगों ने जवाब गलत दिया है इसका। कोई भी जवाब दिया करो तो सोच समझ करके जवाब दिया करो, जैसे गलतियां न हो, और यही हैबिट तुम्हारी अंत तक काम करेगी। तो ये ध्यान दीजिए, आंसर जल्दी दो, गलतियां न हो, ये विशेष रूप से तुम्हें ध्यान रखना है। तो जिन लोगों ने फर्स्ट ऑप्शन दिया है आंसर, उनका आंसर गलत है, और जिन लोगों ने फोर्थ ऑप्शन दिया है उनका आंसर सही है। जैसे स्नेहल पांडे ने सबसे पहले फोर्थ ऑप्शन चूज किया है। तो स्नेहल वेरी वेरी गुड, तुमने बहुत अच्छा जवाब दिया, तो फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 12 का फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन हम पूछने जा रहे हैं, ओरल क्वेश्चन है, रिटर्न नहीं आएगा। बताइए फ्यूनेरिया प्लांट मोनोसियस होता है या डायोसियस? फ्यूनेरिया प्लांट मोनोसियस है या डायोसियस? फ्यूनेरिया प्लांट मोनोसियस और डायोसियस, कोई एक सेलेक्ट करना है। अवधेश का जवाब आया है मोनोसियस। वेरी गुड अवधेश, सबसे पहले जवाब देने के लिए धन्यवाद। वेरी गुड, सभी का आंसर है मोनोसियस। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारा ये है, पाइनस का प्लांट ब्रांच्ड होता है या unbranched? Pinus plant is branched और अनब्रांच्ड? पाइनस का प्लांट कैसा होता है, ब्रांच्ड या अनब्रांच्ड? फिर से जवाब आ गया है अवधेश का, ब्रांच्ड होता है, सही बात, पाइनस का प्लांट ब्रांच्ड होता है। अगला क्वेश्चन मेरा यह है, किसके सीड में विंग्स पाए जाते हैं? Which of the following plants presents wings in the seed? कौन से प्लांट के सीड में विंग्स पाए जाते हैं? क्वेश्चन आ चुका है, <clears throat> पीएमटी में आया है। किस प्लांट के सीड में विंग्स पाए जाते हैं? Wings found in the seed. Very good, very good, सभी का जवाब सही है, सभी का जवाब सही है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन बताइए, क्लेमाइडोमोनास यूनिसेलुलर है या मल्टीसेलुलर ग्रीन एल्गी है? क्लेमाइडोमोनास यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी है या मल्टीसेलुलर ग्रीन एल्गी है? नविता का जवाब सबसे पहले आया है, सेकंड नंबर पर स्नेहल का आया है। अगला क्वेश्चन ये है, वेरी गुड, सभी के आंसर सही है। अगला क्वेश्चन तुम्हारा ये है, बताइए किसके सीड के जर्मिनेशन के लिए फंगल एसोसिएट होना बहुत ज़रूरी है? Fungal necessary for germination of seed. किसके सीड के जर्मिनेशन के लिए फंगल इन्फेक्शन ज़रूरी है? ये क्वेश्चन पिछले साल नीट में पूछा गया है। जिम्नोस्पर्म नहीं नविता, अवधेश ने जो आप सही दिया है, पाइनस, स्नेहल जिम्नोस्पर्म नहीं, पाइनस साइकस के सीड के लिए फंगल एसोसिएशन की ज़रूरत नहीं होती है। अवधेश का जवाब सही है, प्रजापति का जवाब सही है, वेरी गुड। पाइनस के सीड के जर्मिनेशन के लिए फंगल एसोसिएट होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज उसके सीड का जर्मिनेशन नहीं हो पाएगा। अगला क्वेश्चन ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आप स्क्रीन पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ सही बात दिया है, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में दिया है, अवधेश बिल्कुल सही है। इसी प्रकार से एनसीईआरटी पूरी तैयार करो और ये याद रखना चाहिए कौन सा क्वेश्चन किस जगह पर दिया है, तब समझ लेना कि एनसीईआरटी हमारी प्रॉपर तैयार हुई है। अगला क्वेश्चन 13 आपकी स्क्रीन पर अब देखिए, क्वेश्चन नंबर 13।
Question number 13 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत अच्छे अच्छे question. Zygotic meiosis is characteristic of, पहला ऑप्शन दिया गया फ्यूकस, दूसरा option Funaria, third option Chlamydomonas और फोर्थ ऑप्शन है मार्केंसिया। देखते हैं किसका जवाब सही आता है और किसका जवाब आया है गलत। जवाब तो कुछ लोगों के सही भी आए हैं, कुछ लोगों के गलत भी आए हैं, मिक्सचर जवाब आए हैं और सही जवाब नियम के मुताबिक हम सही जवाब बताते हैं। सबसे पहले प्रजापति का जवाब सही आया है। इन्होंने कहा है कि क्वेश्चन नंबर 13 का थर्ड आंसर सही है और जवाब भी सही है, थर्ड ऑप्शन सही है। तो जिन लोगों ने फर्स्ट ऑप्शन दिया है उनका जवाब गलत है। तो zygotic meiosis is characteristic of Chlamydomonas और जाइगोटिक मियोसिस हमेशा ध्यान रखना उनमें होता है जिनमें हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती है। तो क्लेमाइडोमोनास की लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक होती है, इसलिए थर्ड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ा करो, रीड किया करो, तब आंसर दिया करो, जल्दबाजी नहीं। जैसी अभी प्रैक्टिस कर लोगे वही चीज़ें दिमाग के अंदर सेट हो जाएंगी। Life cycle of Ectocarpus and Fucus respectively. बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत शानदार क्वेश्चन है और देखते हैं किसका जवाब सही आता है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और सबसे बड़ी बात तो यह है, सबसे पहले जवाब अवधेश ने दिया है और किसी ने कोई गलती नहीं की है और बहुत ही फास्ट जवाब भी दिया है, तो अवधेश का जवाब सही है। रोहन बिल्कुल जवाब सही है। MishraClasses चैनल पर आपका स्वागत है। तो क्वेश्चन नंबर 14 का सेकंड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 15, एक से एक बढ़ कर के क्वेश्चन अच्छे अच्छे तुम्हारे सामने हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए आप, कोनिफर्स आर एडाप्टेड टू, Tolerate extreme environmental condition because broad hardy leaves, superficial stomata, thick cuticle, presence of vessels. देखते हैं किसका जवाब आता है सही। क्वेश्चन नंबर 15, वेरी गुड, सभी का आंसर सही है क्वेश्चन नंबर 15। और सबसे पहले जवाब तो अवधेश ने दिया है। वेरी गुड अवधेश, धन्यवाद। तो जैसा कि तुम्हें जो लोग नए हैं MishraClasses चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में अवश्य शेयर करें, और जिससे कि हम कोई भी MishraClasses पर अगर जो इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन आप तक प्रॉपर पहुंचती रहे। और तुमको ये भी मालूम है MishraClasses की तरफ से 15 जनवरी से क्रैश बैच स्टार्ट हो रहा है बायो का। इसमें कंप्लीट जूलॉजी एंड कंप्लीट बॉटनी पढ़ाएंगे। इसके रजिस्ट्रेशन 10 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं। और ये भी आपको मालूम है कि एक बैच के अंदर केवल 10 स्टूडेंट को रखेंगे, 10 से ज़्यादा नहीं। 10 से अगर अधिक होते हैं तो हम न्यू बैच क्रिएट करेंगे, क्योंकि हर स्टूडेंट के ऊपर हम अपना पर्सनल अटेंशन देना चाहते हैं, इसलिए लार्ज अमाउंट में एक बच-, बैच के अंदर बच्चे नहीं रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 अब आपकी स्क्रीन पर है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर था थर्ड, शायद आंसर बताने को भूल गए हैं। तो कोनिफर्स जो थे, क्वेश्चन नंबर 15 की हम चर्चा कर रहे हैं अभी। क्वेश्चन नंबर 15 में थिक क्यूटिकल जो पाया जाता था वो एडाप्टिव करेक्टर्स था। अब क्वेश्चन नंबर 16 इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक दैट हेमिकार्डेट, हेमिकार्डेट का इंपॉर्टेंट करेक्टर्स क्या है? क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 का कई लोगों ने जवाब गलत दिया है, कई लोगों जो ने जवाब गलत दिया है। क्वेश्चन नंबर 15, ए सॉरी 16, नविता तुम्हारा जवाब बिल्कुल सही है और सबसे पहले जवाब भी दिया है नविता ने, बिल्कुल सही है। अंजुम, MishraClasses चैनल के ऊपर आपका स्वागत है। तो सेकंड आंसर जिन लोगों ने जवाब दिया है उनका आंसर सही है।
मांडवी, तुम्हारा आंसर बिल्कुल सही है, वेरी गुड। और इसी प्रकार से आंसर दीजिए और आगे बढ़ें। अगला क्वेश्चन ये हमारा है तुम्हारे लिए, स्पायरोगारा में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है या एक्सटर्नल? ओरल क्वेश्चन है। स्पायरोगारा में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है या एक्सटर्नल? स्पायरोगारा में इंटरनल फर्टिलाइजेशन है या एक्सटर्नल? अवधेश का जवाब आ चुका है। अवधेश ने कहा है इंटरनल, वेरी गुड। और रियल में इंटरनल फर्टिलाइजेशन ही होता है। अगला क्वेश्चन ये है, किस में ग्रिडल शेप्ड या सी शेप्ड क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं? बताइए, किस में ग्रिडल शेप्ड और C shaped chloroplast are present? Girdle shaped या सी शेप्ड क्लोरोप्लास्ट किस में प्रेजेंट होते हैं? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, कभी भी आपको नंबर दिला सकता है। ग्रिडल शेप्ड नहीं भाई नविता, गलत आंसर है। ग्रेडल शेप्ड या C shaped chloroplast found in. Prajapati का आंसर सही है, यूलोथ्रिक्स में पाए जाते हैं। यूलोथ्रिक्स में क्लोरोप्लास्ट ग्रेडल शेप्ड नहीं, स्पायरोगारा में नहीं पाए जाते हैं स्नेहल। स्पायरोगारा में रिबन शेप्ड होते हैं, फीते के आकार के होते हैं, और यूलोथ्रिक्स में सी शेप्ड या ग्रिडल शेप्ड पाए जाते हैं। स्नेहल, स्पायरोगारा नहीं है, स्पायरोगारा में रिबन शेप पाए जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछे ले रहे हैं ओनली। बताइए लेडर लाइक कॉन्जुगेशन किसमें पाया जाता है? Ladder like conjugation found in, ladder like conjugation found in, ladder like conjugation found in. नहीं भाई Awadhesh, ladder like conjugation Awadhesh bacteria में नहीं होता है। लेडर लाइक कॉन्जुगेशन को ही क्या कहते हैं? जिन लोगों ने बैक्टीरिया आंसर दिया है उनका आंसर गलत है।
लेडर लाइक कॉन्जुगेशन को ही क्या कहते हैं? स्पायरो <clears throat> स्केलीफॉर्म कॉन्जुगेशन कहते हैं। तो स्पायरोगारा जिन लोगों ने आंसर दिया है उनका आंसर सही है। प्रजापति का आंसर सही है। लता, अच्छा साक्षी, साक्षी हो ना? हाँ, स्पायरोगारा सही है, वेरी गुड। तो स्पायरोगारा में लेडर लाइक कॉन्जुगेशन होता है। तो स्क्रीन पर आप आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 16 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 16 का सेकंड आंसर सही है। तो क्वेश्चन नंबर 16 में जिन लोगों ने सेकंड आंसर दिया है उनका 100% सही है। क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 17 और आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा, आ चुका है। 17 है, which among these is the correct combination of aquatic mammals. Aquatic mammals का सही कॉम्बिनेशन क्या है? बहुत अच्छा शानदार क्वेश्चन और जवाब भी उतने अच्छा शानदार, लेकिन प्रजापति ने आंसर गलत दिया है और नविता ने आंसर सबसे पहले दिया है। Navita very good. Question number 17 का सेकंड ऑप्शन सही है। वेल, डॉल्फिन, सील ये सब मैमल्स है और एक्यूटिक है। प्रजापति थर्ड ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि ट्राइगॉन क्या है? एक फिश है। ट्राइगॉन क्या है? फिश है। यहाँ पर बात की गई है एक्यूटिक मैमल्स के बारे में पूछा है हमने, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आंसर सही है। 17 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ हम मूव करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं किसका जवाब सही आता है। क्वेश्चन बहुत कंसंट्रेट होकर के भाई मेरा करना है, क्योंकि तुम्हें मालूम है इसी टाइप के क्वेश्चंस पीएमटी में आते हैं। जितना बढ़िया यहाँ रिस्पांस दे दोगे उतना बढ़िया आप वहाँ रिस्पांस दोगे। और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 का क्या होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 क्या दिया गया है? Which of the following represent order of horse. Horse का ऑर्डर क्या है? हॉर्स का ऑर्डर पूछा गया है।
Very very bad. किसी का आंसर सही नहीं है, केवल एक लोग का आंसर सही है, केवल एक कैंडिडेट का आंसर सही है। और अब आंसर दो लोगों का सही आ चुका है। एक तो अरफा हसन का आंसर सही है और दूसरा प्रजापति का आंसर सही है, बाकी सभी लोगों के आंसर गलत हैं। मैं बार-बार कहता हूँ, जल्दबाजी मत किया करो, धैर्य से क्वेश्चन पढ़ा करो और ब्रेन के ऊपर बैलेंस बना के आंसर दिया करो। ये बातें दिमाग के अंदर जब सेट हो जाएंगी तो नीट में अपने से गलतियां नहीं होगी। ये प्रैक्टिस अपन कर रहे हैं कि जितना बढ़िया प्रैक्टिस यहाँ पर कर लेंगे हम नीट में उतना अच्छा परफॉर्म करेंगे। इस बात को हमेशा ध्यान रखना। तो फर्स्ट आंसर सही है, तो केवल दो ही लोगों का आंसर सही आया था, बाकी सभी का आंसर गलत आया था। क्वेश्चन नंबर 19, तो क्वेश्चन नंबर 18 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 19 आपके स्क्रीन पर एक दो सेकंड के अंदर ही उपलब्ध हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और देखिए क्या होगा जवाब। Question number 19, in case of porifers, poriferans the spongocoel is lined. Very good, very good. और एक बात तुमको बता दें, क्वेश्चन नंबर 19 सभी ने आंसर सही दिया है, कोनोसाइट सेल्स, वेरी गुड। और कोनोसाइट सेल्स का पाया जाना फाइलम पोरीफेरा का एक करेक्टरिस्टिक फीचर्स है। फाइलम पोरीफेरा का एक करेक्टरिस्टिक फीचर है कोनोसाइट सेल्स का पाया जाना। तो सभी के आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 19 का सेकंड आंसर सही है, वेरी गुड। और क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, सीधी सी बात है, जितना अच्छा परफॉर्म इस प्लेटफॉर्म पर करोगे नीट में भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस करो, परफॉर्म करोगे। क्वेश्चन आ चुका है, choose the correct statement, all mammals are viviparous. दूसरा ऑप्शन है all cyclostome do not possess jaw and paired fins. Third option है all reptiles have a three chambered heart और नेक्स्ट है all Pisces have gill covered by an operculum. Question number 20, देखिए कितना शानदार क्वेश्चन है जो आपके सामने इस समय है। स्नेहल, तुम्हारा आंसर गलत है, करेक्ट है पूछा है हमने, तुमने कहा कि फर्स्ट ऑप्शन। तो अगर जब प्रोटोथीरियन मैमल्स की बात करें तो प्रोटोथीरियन मैमल्स तो ओविपेरस होते हैं, इसलिए स्नेहल तुम्हारा जवाब गलत है। सेकंड ऑप्शन सही है, बाकी सभी का सही है। और सबसे पहले सेकंड ऑप्शन आगे बताएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 20 का सेकंड ऑप्शन सही है। उस एनिमल्स का नाम बताइए, ओरल क्वेश्चन, जिसमें many mouth and one anus पाया जाता है। Which of the following animals occurs many mouth and one anus? उस एनिमल का नाम बताइए जिसमें बहुत सारे माउथ और एक एनस पाया जाता है। ओरल क्वेश्चन है आपके सामने, बहुत सारे माउथ और एक एनस पाया जाता है। वेरी गुड, स्नेहल का सही आंसर है। स्पंज में बहुत सारे माउथ होते हैं और एक एनस होता है। स्पंज में जो आस्टिया होते हैं वो एक्ट एज माउथ और आस्कुलम जो होता है वो एक्ट एज एनस। आस्टिया बहुत सारे होते हैं और आस्टिया पोर के द्वारा वाटर बॉडी में इंटर करता है, तो ostia act as a mouth. और एक बड़ा पोर होता है जिसे आस्कुलम कहते हैं और आस्कुलम के द्वारा वाटर बाहर निकलता है, तो आस्कुलम एक्ट एज एनस। तो सबसे पहले स्नेहल पांडे ने जवाब दिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, सभी लोग बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर 21 ये रहा आपकी स्क्रीन पर, स्क्रीन पर। कोकोनट फ्रूट इज आ, पहला ऑप्शन है बेरी, दूसरा ऑप्शन है नट, तीसरा ऑप्शन कैप्सूल और नेक्स्ट ऑप्शन है ड्रूप। सबसे पहला जवाब तो स्नेहल का आया है और अवधेश का उसके बाद, और दीवान सहरवार, कैसे हो भाई, पढ़ाई कैसी चल रही है? दीवांश अहरवार, तुम आ जाते हो तो ताजे पुरानी यादें ताज़ी हो जाती हैं, इसी प्रकार से आते रहो दीवांश अहिरवार। और ब-, बिल्कुल सही आंसर है। तो question number 21, question number 21 का फोर्थ ऑप्शन सही है, वेरी गुड। और फोर्थ ऑप्शन सही है दीवांश अहिरवार। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ बढ़ते हैं। 22 क्वेश्चन ये है। क्वेश्चन नंबर 22 तुम्हारी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आने वाला है। ये रहा 22 क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पर। Bougainvillea thorns are the modification of, बहुत अच्छा क्वेश्चन है 22, 22 बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत लोगों ने गलत जवाब भी दिया है। बहुत लोगों ने तो नहीं, कुछ लोगों ने जवाब गलत दिया है जिनको नहीं देना चाहिए था। तो क्वेश्चन नंबर 22 का सेकंड ऑप्शन सही है, मतलब ये किसका मॉडिफिकेशन है, स्टेम का मॉडिफिकेशन है। तो ऐसे क्वेश्चन और जो गलतियां हमसे यहाँ पर हो रही हैं वो गलतियां हम नीट में भी करेंगे, क्योंकि देखिए सीधी सी बात है, किसी की भी टेस्ट सीरीज हो, कोई भी क्वेश्चंस कराता है, जितने क्वेश्चंस वहाँ गलत होंगे उतने क्वेश्चन आपके नीट में भी गलत होंगे। तो ये एक मौका बहुत बढ़िया है, आप अपनी गलतियों को सुधारें और नीट की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 23 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 23 आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आने वाला है और आ चुका है। The morphological nature of the edible part of coconut. देखते हैं, पहला ऑप्शन कॉटिलिडॉन दिया है, दूसरा इंडोस्पर्म, तीसरा पेरिकार्प, नेक्स्ट पेरिस्पर्म। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23 का किसका आता है सही आंसर।
सही आंसर सबसे पहले किसने दिया है? अवधेश ने दिया है। वेरी गुड, जवाब सभी का सही है, सेकंड ऑप्शन। तो the morphological nature of the edible part of coconut, क्या खाया जाता है कोकोनट में? एंडोस्पर्म खाया जाता है। वेरी गुड, सभी ने आंसर दिया है, बहुत अच्छा आंसर दिया है। जितना अच्छा क्वेश्चन उससे बढ़िया तुम्हारे आंसर। क्वेश्चन नंबर 23 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ हम मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं किसका जवाब आता है सही। 24 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन दिया है the term polyadelphous is related to. पहला ऑप्शन है गाइनेशियम, दूसरा androecium, third corolla, next calyx. और देखते हैं जवाब किसका सही है। वेरी गुड, जवाब सभी का सही है। और सबसे पहले जवाब नविता ने दिया है। नविता वेरी गुड, धन्यवाद। ऑप्शन सेकंड सही है। इसी प्रकार से जवाब देते रहिए और नीट की तरफ आपके कदम बढ़ते रहें। तो क्वेश्चन नंबर 24 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 25, 25 आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा और आ भी चुका है। बहुत सोच समझ करके आंसर देना, गलत मत करना। जल्दी भी और अच्छा भी आंसर दो। अमर कैसे हो भाई? How many plant among Indigofera, Sesbania, Salvia, Allium, Aloe, mustard, groundnut, radish, gram and turnip have stamens with different length in their flower? बहुत अच्छा क्वेश्चन, वेरी वेरी गुड, इतना शानदार क्वेश्चन। और देखते हैं किसका जवाब आता है सही सबसे पहले। क्वेश्चन आप देख रहे हो कितना शानदार है और देखते हैं आंसर किसके आते हैं सही।
अभी केवल तीन लोगों के आंसर आए हैं और देखते हैं किसका आंसर सही आता है किसका गलत। जितना शानदार क्वेश्चन है उतने शानदार आंसर भी आए हैं। और सबसे पहला आंसर अवधेश ने दिया है। अवधेश का आंसर है सेकंड, और बात भी सही है सेकंड। प्रजापति ने आंसर दिया है और साक्षी अपने कदम पीछे हटा ली हैं, जबकि अपनी जगह पर वो सही थी। तो सेकंड आंसर सही है अवधेश, बहुत बहुत धन्यवाद इस, इस क्वेश्चन का जवाब सही देने के लिए, क्योंकि इसमें बहुत दिमाग लगता है। क्वेश्चन नंबर 26 देखा जाए, क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं क्या जवाब तुम लोग देते हो। ये रहा आपकी स्क्रीन पर 26 question. The vascular cambium normally give rise to. Question number 26 देखते हैं किसका आंसर आता है सही। क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर दिया है सबसे पहले प्रजापति ने दिया है, उसके बाद साक्षी ने दिया, देन अवधेश ने दिया। इन लोगों ने आंसर सही दिया है। वैसे आंसर सबके सही हैं, लेकिन इन लोगों ने सबसे पहले दिया है, तो सेकंड आंसर सही है। आ, नीता, इन्होंने बता दिया है इजाज ने, वेरी गुड इजाज। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ हम रन कर रहे हैं। 27 क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन के ऊपर। 27, 27 question number 27, root hair develop from the region of. पहला ऑप्शन है elongation, root cap, meristematic, maturation.
और इसका भी जवाब तुम लोगों ने दे दिया है। सबसे पहले प्रजापति ने दिया है और सही जवाब दिया है। मैचुरेशन रीजन से निकलते हैं। सेकंड नंबर पर अवधेश का जवाब सही है, उसके बाद इजाज का। वेरी गुड, 27 का फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ हम बढ़ने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 28, 28 आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा, आ चुका है। Which of the following is made up of dead cell? इनमें से कौन डेड सेल का बना होता है? जवाब आपके सामने, क्वेश्चन आपके सामने है और देखते हैं किसका जवाब आता है सही। जवाब आपके क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सा इनमें से डेड सेल का बना है? क्वेश्चन नंबर 28, डेड सेल का कौन बना होता है? तो सबसे पहले जवाब किसने दिया है? प्रजापति ने जवाब सही दिया है। बी सही है, फ्लेम। फ्लेम जो होता है वो डेड सेल का बना होता है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का सेकंड आंसर सही है। स्नेहल तुम्हारा गलत हो गया है, सेकंड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 29, 29 की तरफ हम रन कर रहे हैं। 29 आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर 29 question. Identify the wrong statement in context of heartwood. Heartwood के लिए कौन सा रॉन्ग स्टेटमेंट है? Very good, 29 question, 29 question, very good, सभी का आंसर सही है। सेकंड ऑप्शन जो है रॉन्ग है। कह रहे हैं second option it conduct water and mineral efficiently, जो कि गलत है। ये वाटर और मिनरल का कंडक्शन नहीं करता है, बल्कि प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है और इसकी सेल डेड होती है। क्वेश्चन नंबर 29 का सेकंड ऑप्शन मैंने बोल दिया है। क्वेश्चन नंबर 30, 30 आपकी स्क्रीन पर सामने है। क्वेश्चन नंबर 30, और आपकी भी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आने वाला है क्वेश्चन नंबर 30 और आ चुका है। Cortex is the region found between, cortex region किस किस के बीच में पाया जाता है? तो देखते हैं क्या जवाब आता है तुम लोगों का। सबसे पहला जवाब 30 का नविता ने दिया है, सेकंड नंबर पर नीता ने दिया है। और एक बात, हर क्षेत्र में आज लड़कियां आगे हैं, तो MishraClasses चैनल में क्यों पीछे रहें, इस बात को देखते हुए सबसे पहले नविता ने आंसर सही दिया और सेकंड नंबर पर नीता ने दिया। लड़कों का नंबर तो बहुत बाद में आया, लास्ट का नंबर। और हर क्षेत्र में आज लड़कियां कमाल कर रही हैं और वो कमाल आज MishraClasses चैनल पर भी लड़कियां दिखा रही हैं। तो क्वेश्चन नंबर लड़के भी दिखा रहे हैं, को मैं इस क्वेश्चन की पर्टिकुलर बात कर रहे हैं। <laughs> प्रजापति, मैंने कहा है लड़के भी दे रहे हैं, मैं 30 नंबर के क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। <laughs> हाँ अवधेश बात सही है तुम्हारी, ज़्यादातर लड़ मैंने क्वेश्चन नंबर 30 की बात की है, लास्ट की बात की है, बाकी क्वेश्चनों की बात नहीं की। भाई लास्ट क्वेश्चन में सबसे पहले लड़कियों ने जवाब दिया ना। हाँ ये बात सही है। अच्छा एक बात बताओ, आज लड़कियां देखिए हर क्षेत्र में आगे है या नहीं? हाँ साक्षी सही बात है, लड़के भी कम नहीं है, ठीक है, लड़के भी कम नहीं है। और लड़कियों को पहले मौका नहीं मिलता था, आज लड़कियों को मौका मिल रहा है और हर क्षेत्र में कमाल कर रही हैं। और इजाज तुमने बहुत सही जवाब दिया, बोथ are equal, बिल्कुल सही है। लेकिन अच्छा प्रजापति तुम लड़की हो, ठीक है, अच्छी बात है। और सबसे अच्छी बात यह, लड़की हो करके भी लड़कों का समर्थन करती हो, तो इससे पता लगता है कि तुम कितनी अच्छी हो। Very good. इसी प्रकार से उमा प्रजापति, आज तुमने नाम अपना बताया, अभी तक नाम भी नहीं बताया था। तो आज इतना, फिर मिलेंगे शाम को नई क्लास के साथ, नए उत्तेजना, नए क्वेश्चन, नई परफॉर्मेंस के साथ। और खूब कस के तुम लोग मेहनत करिए।
और मेरी तरफ से सभी को thank you. हमारी तरफ से चाहे लड़का हो या लड़की हो, no any difference between girls and boys, क्योंकि टीचर सभी के लिए होता है, न लड़के के लिए न लड़कियों के लिए, सबके लिए एक जैसा व्यवहार। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी को।